समाजवादी पार्टी पर लगा गुंडा राज का टार 2012 में सपापार्टी की गुंडई वाली इमेज मुलान यादव की शह पर दूद बेचने वाला बना गुंडा माफिया के कंधे पर बंदूक रख अखिलेश यादव बने हीरो नमस्कार, स्वागे थे आपका सीनियूस भारत में मैं हूँ आपके साथ जोती श्रिवास्ता वर्तमान में उत्तर प्रदेश में भाचपा की सरकार है और योगी आदितनात यहां के मुख्या है जिनके हातों में प्रदेश की सुरक्षा विवस्था की कमान है जिसके चलते प्रदेश में गुंडा राज ना के बराबर रह गया है लेकिन भाचपा से पहले यहां समाज वाधी पार्टी का राज था और मुलाम सिंग यादव और फिर उनके बेटे अखिलेश यादव सूबे के मुख्य मंत्री बने लेकिन सफा के राज में माफिया अपराधी सिर्फ चड़ कर बोलते थे उनमें ना तो पुलिस का खौफता और ना ही सरकार का यही कारण है कि 2012 में सफा की इमेज गुंडाई वाली पार्टी की थी हलाकि आज भी इमेज बरकरार है पर अखिलेश यादव इस इमेज से मुक्त है अखिलेश की मुक्ती शुरू हुई 2012 की टिकेट बटवारे से आपराधिक बैक्ग्राउंड वाले नेता डीपी यादव को अखिलेश ने टिकेट नहीं दिया इसके बाद अचानक से वो लोगों की नजरू में आ गए सबको लगने लगा कि अखिलेश की रूप में एक ऐसा नेता आया है जो प्रदेश में गुंड़ाई मटाने को लेकर सीरियस है मैं मुद्दा अखिलेश ने 2017 की चुनाव में भी उठाया मुक्तार अंसारी की पार्टी की सपा में विलेको लेकर अखिलेश ने जो बगावत की की पार्टी ही तूट के कगार पर पहुँँच गई हाला कि राजाभईया की नाम पर अखिलेश की चुपी ने किसी तरह का हंगामा खड़ा नहीं किया अब आप सोच रहे होंगे कि कौन है ये डीपी यादव जिनको टिकट ना देना अखिलेश का अचीवमेट बन गया तो बता दे कहानी है नौइडा की जहां सेक्टर 18 के पास के गाउं श्रक्फराबाद में धरमपाल यादव नाम का एक आदमी रहता था जगदीश नगर में डेरी चलाता साइकल से दूद दिली ले जाता दूद बेशते बेशते यादमी 70 के दशक में शराब माफिया बाबु किशनलाल के संपर्थ में आया शराब का व्यापार इमानदारी से नहीं होता इंदुस्तान में इस व्यवसाई को ही नफरत से देखा जाता है बेचने वाले भी कोई नियम कानून नहीं मानना चाहते शराब की बिक्री के अलावा शराब अवैद रूप से बनाई भी जाती थी और तसकरी भी होती थी कहते हैं कि किशनलाल की तसकरी में धरमपाल भी शामिल हो गया जोतपुर से कच्ची शराब आती थी पैकिंग के बाद अपना लेबल लगा कर उसे बेचा जाता था शराब के धंदे में सब कुछ फटा फट होता है इसी जल्दबाजी में धरमपाल यादब डीपी यादब में लगभग साड़े तीन सो लोग मर गए हरियाना पुलिस ने डीपी यादब के खिलाफ चार्ट शीट भी धाकिल की पर उनको सजा नहीं हो पाई क्योंकि इस व्यापार से वो राजनीती के संपर्थ में आ चुके थे इनके पास पैसा था नेताओं के पास पावर कहा जा दिया वो धनबल और बाहुबल का दुरुपयों कर आराम से जीत गये पर साल 1991 में डीपी के खिलाफ एनसे के तहत कारेवाही भी हुई पर डीपी का कुछ बिगड़ा नहीं तब तक वो महेंद्र भाटी से अलग होकर मुलायम के खेमे में चले गए थे डीपी पर नौहत्य तीन अटेंप्टु मडर दो डकैती अफरन और पिरोती के मामले दर्च हुए तादा और गैंग्स्टर आक्ट के तहत भी कारेवाही हुई 2015 में कोट से उसे आजीवन कारवास की सजा हुई कहा जाता है कि मुलायम सिंग्यादव के करीबियों और पार्टी के खास नेताओं को डीपी आदव आए दिन कीम्ती तौफे भेशते थे इतना रसूक हो गया था कि कुछ भी करवाले थे अपने ही डेक्लेरशन के मुताबिक वो उत्तर प्रदेश का सबसे धनी नेता बन गया था पर उससे मुलायम की चवीश जादा खराब होने लगी साथी पार्टी पर डीपी का प्रभाव बढ़ने लगा डीपी यादव पार्टी पर हावी होते उससे पहले मुलायम सिंग यादव ने डीपी से ही किनारा कर लिया मुलायम से बिगार हो गया इतना हुआ कि डीपी मुलायम के खिलाफ ही लोगसभा कचुनाव लड़ने पहुँच गए पर हार गए वहीं जब अखिलेश ने डीपी को टिकट नहीं दिया तो वावाही खूब हुई पर डीपी ने सपा को बदायू में मात दे दी अखिलेश यादव ने सरकार बनने के बाद पंचायतों की तरफ रुख किया बाद में राजा भीया को लेकर एक बार फिर सपा पर गुंडा राज का टाग लगया जो आज भी बरकरार है फिलाल के लिए इस खास रुपोर्ट में बस इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहेए सी न्यूज भारत